असलामलेकुम एब्रीवान वेल्कम टू दाद नीव व्लोग एंड न्यू ब्यूटिफुल डे उमीद है आप सब ठीक होंगे खुश होंगे खेरियत से ओंगे आपका भाई भी बिल्कुल ठीक है माजी भी बिल्कुल ठीक हैं बाकि सब भी घरबले ठीक हैं हीना भी ठीक है और आज का जो विलोग है वो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है इंट्रेस्टिंग क्यों होने वाला है क्योंकि मैं कुछ लोगों को जो हमें अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, अच्छी बाते करते हैं, अच्छी सोच रखते हैं, उनके लिए भी कुछ बाते करूँगा, क्योंकि उनको भी कुछ सीखने को मिले, और कुछ बाते उनके लिए होंगी, जो बैट कमेंट करते हैं, और साथ हम कमेंट्स भी रीड करेंगे, तो य क्योंकि जिस पे जो एक गुजरताह वो असी वक्त से सीखताया तो जो हमने सीख है हम आपके साथ शेयर करें गे और जिस तरह से हम के ली यह ऐसे प्लाटफॉर्म पे और हमने स्टार्ट किया हरचीज हम आपके साथश्यर करेंगे तो आज की वीडियो में हीना भी होगी मेर साथ और मैं भी होगा हम दोनों आपसे बाते करेंगे जीतो गाइस हम लोग हीना टुंडी को ले आए हैं और टुंडी शना हो तभी ऐसे कैसी आपकी तभी ऐसे सेट है तो आप मुझे कल से कहाई थी कि मैं कुछ बोलना चाहती हूं कुछ कहना चाहती हूं जो सबसे पहले तो आप जाहिर है जो आपको संद करते हैं आप उनसे कुछ ना कुछ बात करेंगी फिर बाकी बाद आप खुद बताएं क्या कहना चाहती है असलामने कुम आप सब के आप सब बिल्कुल खेरेट से होंगे अलाग के शुकर मैं भी बिल्कुल ठीक हूं जैसे के आप लोग देख रहे हैं और सबसे पहरे तो मैं यह कहना चाहूंगी कि I really, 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 really miss you जो हमारे अच्छे वर्ज हैं, seriously, मैंनों को बहुत जादा मिस किया उनको मिस किया मुझे नहीं किया जब मैं कल गर चोल के चलागया था मैं आज आया हूं वापिस, guys, और एक दिन मां पूरा और एक रात मां पूरा भाई रहा हूं तब नहीं किया मिस तुने, तो भाई को नह करती हैं, याद कर लो डुबारा कर लो एक पाता था, इसको ना कमजोरी भी हो गए है, इसके ना memory loss हो कि इसको बिमारी हो गए है , इसकी memory भी काफी है अवे रेको में पोई खाया? मैं अजिशे में किया आपको मृया खाया है अशायर आपको ञाया है क्या सुटी से चूनी चुically चुर्णी में आपको तनी साथ बहुत थाईजमें्ट जोगी है मतलब just one montho यह तनी क्या फाईजमेंट र उटाईजमेंट घए है लेकिन आपका बई सरे कमेंट्स पर रहा है ता। क्योंक्य आपके भई को फ़रक calculation पड़ता है लोग क्या कहेंगे? और इंसान और कम्याभी के बिच में एक ही इ experience is always a good thought छोग क्या कहेंगे? अगर आप इस जुँम्ले को अपनी exist में निकाल दो जैसा कि मैंकल तुमें कहा रहा था तो आप भाई कामियाब हो आपको भी मैं यह बात कहूंगा कि यार इस जुम्ले को ना अपनी जिन्दगी में से निकाल दो जब तक आप इस जुम्ले को निकालो के आप भाई कामियाब नहीं हो सकते हैं लोग पते कहते हैं लोग आपको प आपको खुशनी रहने देंगे किस तरह हो रहा है किसे मैनेज करो हूँ मुझे बिल्कुल भी समझ आ रही थी और अलहमदोरिला मेरी फैमिली बहुत जादा स्पोर्टीव है मेरे बाई मेरे फादर मेरे ममा सब और बाकी भी बाकी आपको आपके बातें समझ आई हैं इसके अपर भी लोगों रेकमेंट्स की हैं कुछ लोगों ने अपनी चोटी सोच की विज़ा से और एक चीज मैंने इस चोटे से टाइम में सीखी है कि इनसान खुद जैसा होता है ना वो दूसरे इनसान के बारे में वैसे गुमान रखता है ठीक है तो यह लोगों के बातें बिलकुल भी नहीं दिल पे लेनी चाहिए मैंने चीज़ीं और अपनी कमजोरिय। कभ़ेशी किसी के हाथ में ने रखना जाएँ ये मेरी मैंने बहुत वरी कहने आप एक अपने साथ ही मैंने गलग कर लिया कि मैंने अपनी कमजोरी आप लोगों के हाथ में रखती अपने फर्स्ट विलोग में और अपने थर्ड विलोग में जो के टू के सेलिबरेशन पर मैंने बनाया था हम लोग आप से हर चीज शेयर कर जो हमें दिल से चाहते हैं और हमें स्पोर्ट करते हैं और जो अच्छी सोच रखते हैं हमारे बारे जिनको हम नहीं पसंद हो यहां से चले जा करते हैं जो आपको पसंद हैं हमें आप देखें क्यों अपना टाइम वेस्ट करनें अगर हम आपके पसंद के कोडिंग है ही नहीं बाकी मैं यह बात करी थी कि अपना कभी भी वीक पॉइंट किसी को नहीं देना चाहिए जिसमें मैंने मुझे बिल्कुल भी सोचल मीडिया का इतना बिल्कुल भी नहीं मैंने फर्स्ट व्लोग में कह दिया कि प्लीज मुझे बैड कमेंट्स मत कीजिएगा आप लोग जा के देख सकती हैं शाहिज जिनों ने देखा और इनको आइडिया हो और इसी तरह मैंने टूके सेलिबरेशन जो के मेरा थर्ड वी लोग था मैंने कह दिया के मुझे प्ली मैं तीन तीन बार रो रही हूं हस रही हूं रो रही हूं मेरे इतने मूर सिंग्स हो रहे थे मुझे समझ ही नहीं आ रहती कि यह सब कुछ क्या है किस तरह के लोग है तो कभी भी अपना विक पाइंट किसी को भी मद दें बने और स्पेशलि एपनी घर की जो लड़किया है बेटियां आपकी बेहनियां उनको स्ट्रोंग रहे अब इस पे इनोंने काया कि जी भाई कैसे है तो बाप कैसे है यह वो तो मतलब आप लोग किस से दोर में जी रहे हैं मुझे इस चीज़े आपने बोली है ना मैं देखी है मैंने कुद परेंग मुझे बाई टके का यह एक है बतूल बतूल मैं आपकी बहुत जादा शुकर गुजार हूं मतलब आपके बातें सीरिसनी मेरे दिल को लगी हैं कि जैसे आपने काया कि और जो जो लोग बैट कमेंट्स करते हैं उनसे रिक्वेस्ट है मतलब वो रिक्वेस्ट कर रही है कि बिला सोचे समझे किसी को बहुत हर्ट कर सकते हैं अल्ला से ड़रा करें ठीक है आप किसी का दिल दुखाना गुना है ऐसे ही है अगर मैं मेरा पर्दा करना या ना करना मेरे लाइफ में कुछ भी करना यह मेरा और मेरे अल्ला का मामले है ठीक है और यह हकुक अल्ला से तालुक रखता है और पाग अरफुरुरुरुरहीम है बख्षने वाला इसको पतरै कि उसके बंदे की किया है? उसके बंदे के दिल के अंदर क्या है? उसका बंदा आपने रफ्स से कितनी महथद करता है ठीक है ये हम आप लोगों पुनिए कोई भी बंदा किसी दूसरे बंदे को नहीं जच कर सकता, ठीक है, अल्ला भी तर जानता है, लेकिन जो आप लोग कर रहे हैं, वो उसका तालुक हो कुल इबाद से है, किसी को दुख देना, अजियत देना, किसी का दिल तोड़ना, उसका दिल दुखाना, उसको तकलीफ में म हमारा मौशरा कैसा है, कसूर लोगों का भी नहीं है, हमारी सौच ऐसी सות बन चूकी है, जादतर लोगों, तो अब जिनकी आपको दुख हुआ इसकी वहालत दे के तो ऐसी सोच हर इंसान की नहीं होती है हम भी इसी लिए ये वीडियो बना रहे हैं और आपका कमेंट रीट की है कि शाहिद हमारी वजह से भी आपकी ये बात की वजह से भी किसी की सोच बदल जाए और सब आगे मरें स्पेशली जो बेटियां है लड़कियां है उनको हम मेरी फैमली से तो मुझे यही सोच मिली है कि कभी भी किसी के पर डिपेंड नहीं करना चाहिए मैं टीचिंग करती हूँ ठीक है उसमें मेरे भाईयों को या मेरे फादर को कोई इस चीज का बेनिफिट नहीं है मैं अपने लिए करती हूँ ठीक है मैं अपनी लाइज में जो भी करूंगी मैं अंपने लिए करूंगी आप लो कहने जहां दीसे पेले सोचते ही नहीं है बिल्कुल भी तो यहां पर मैं यह चीद कहूंँ कि कि ये मेरा और मेरे लगाला का मामला है ठीक है लेकिन जो आप लोग कर रहे हो वो हकोकली बात को परमाल करके किसी को दुख दे रहे हो अजियत दे रहे हो तकलीफ दे रहे हो ठीक है क्या आपको पादर इसका कितना गुना है कि आपने इसके पर स्टेडी किये, आपने ये तो स्टेडी कर लिया, वो बंदा ये काम कर रहे, इसका इतना गुना है, कि आपने इस चीज के पर स्टेडी किये, कि जो काम आप कर रहे है, उसका कितना गुना है, उसकी क्या सिजा है, तो प्लीज इसके पर भी स्टेडी करें, और यह तब तक माफ नहीं होता है, जब तक बंदा माफ ना करते, अल्ला माफ नहीं करता चलो अब दूसरा स्टार्ट करो कमेंट लबी है लबी वीडियो अब पहले मैंने जैसे के एक बतूल का शुक्रिया दा किया है, इसी तरह से एक है आहद खान, ठीक है उन्हेंने कहा है कि सब ड्रामे हैं पहले मास्क लगाने का हरवका थोड़ी मास्क लगाकर रखती थी हद है तो क्या आप मुझे मेरी परसनली मुझे जानते हैं? पहली बात है मैं मनाफकत नहीं कर सकती के कैमरे के आगे मास्क लगाऊं अपनी रेयल लाइफ में ऐसे ओपन जब मैं इनवस्टी जाती हूँ, अकैडमी जाती हूँ, टीचिंग करती हूँ जिसमें गल्स वाइस तोनों को मैं पढ़ाती हूँ ठीक है, अब वो चाहें मेरे स्टुटेंट है बट मेरे महरम नहीं है, ठीक है, लेकिन मैं ये मनाफकत नहीं कर सकती के एक जगा मैं अपना पर्दा करूं और एक जगा मैं खुद को अपर रखूं, इनसान जिस तरह का है, वो किसी को अच्छा लगे या बुडा लगे, उस कोई फो मेरे में दो आपना घर ऑर परदा करें लुडाने हैं, और भी मुझा राखी मेरे और नहीं बटाने हैं? I feel about it को अपके इने सूर पर्दा करें, और यह अम खर कॉदार ही, और पर्दा में भी बहन नहीं हूँं। फो आप ढोगे हैं, या और खुदाराम का तो अगर आवास नहीं जानी चाहिए ना तो मैं यह मैसेज दूँगे अपनी बेटियों को घर बिठा लो उनको पढ़ने का भी फिर हक नहीं है नहीं घर क्यों बढ़ा लो गारी तो समझ के होंगे लेकिन बात यह है कि यार अपना स्पोर्ट किया करो लग्कियों को पहली बात अगले बंदे का आईडिया नहीं कर सकते कि उसकी सोच किया है आजकर लोग उपर से कुछ और अंदर से कुछ हो रहा है ठीक है लेकिन स्पोर्ट करें ताके लड़की खुद स्चैंड ले किसी पर डिपेंड ना करें कल को कोई भी इश्यू हो तो उसके पास इतना हो कि यार वो खुद कर सके कुछ किसी को वह दो किसी के आगे हात ना करें के मुझे जी ऐ चीज चाहिए और लड़की किया लड़को को भी हर घर इनसां को आज कल लेकिन नब को यह लड़कों से ज्यादा स्टुगल कर रही है लेकिन उनको कोई क्या है स्पोर्ट नहीं है ही जो अहद खान के लावां कि लावा कि ज्ञिस को यहाथ और मैं यहाथ जो अ only कुछ लोगों ने किया है तो मैं यगीन मानि के मुप्या उप्राव से को ङॉफा मात हैं रमजान का महीन है ठीक है रोजे की हालत में मैंसे कोई इल्फाद निकालना चाहती है कि उसका असर किसी के अपर पड़े तो बस यह कोंगी अल्ला से डरें और किसी को भी जज्मत कर लिया करें मारवी जी जबने का अफसोस चैनल के चकर में पर्दा छोड़ना पसंद करना करा हीना ने हीना को चाहिए थे के चैनल ही छोड़ दे बड़ क्या कर सकते हैं व्यूस पर्दे में नहीं आ रहे थे तो अफसोस को क्या है उतारने का भाहना चाहिए था ठीक है मुझे एक में पहले बात बोलने थो मारवी जी है मारवी जी बात सुनें फरस्ट फॉल आप जाके पहले हमारी वीडियो देखें ठीक है सबसे पहले अगर आपने किसी पर बात करनी है तो आप कंफर्म करने आप जो बात कर रहे हैं वह आप सही बात कर रहे हैं या फिर वह आपकी बात ही शुरू से ही बात आपकी गलता है आपने क्या बोला कि हमारे जो इसने मास्क किया वाय उसमें भी कितने आई हैं अच्छे व्यूज़ है अलागदुल्ला हमारा कोई शानल डैक नहीं हो बात है है 12 के स्क्राइबर्स हैं और उसके ओपर व्यूज़ मास्क में आई है 17 के 20 के 33 के मैं यहां पर किसी भी तरह की मैनी कह रही है कि हम ल मतलब के आप लोगों को जरा शरम नहीं आ रही है ऐसे बाते करते हुए पहले आप लोग इन्फरमेशन तो लेने फिर किसी के ओपर उंगले भी अठा लें और अगर आपको हम नहीं पसंद है तो आपके पास यह फिंगर है ना उपर कर दे हमारी वीडियो मत देखे आप औ ठीक है और उनको जाके फूलो करें जिनका पसंद करते हैं ऐसे ही एक है शहमीर ठीक है इनकी में ठैंक प्रू इनने बात किया कि पता नहीं लोगों को क्या तकलीफ थी और ये बो लोगे जो हमें स्टार्ट से फस्ट विलोग से देखते आ रहे हैं क्योंकि उनको हमारे डे आपके बगार ही जाते हैं ठीक है इग्नोर करो इनको एनन जैसे चाहिए वैसे भी लोग बनाए हम आपके साथ हैं तो डॉक्टर ने जैसे कि मेरा मेडिकल इशू की वज़े से मुझे इस चीज़ से मना किया ही और मुझे किसी ने फोर्स नहीं किया था मैंने अपनी मर्ज मेडिकल इशू की वज़े से और मैंने स्कॉलर से भी लाए ली तो उन्हें ने भी मुझे इस चीज़ के पर यही काया कि इसमें डील दी गई है इसलाम में और इसमें इखतलाफ भी मैं किसी को नहीं कहती कि मेरी बात को फोलो करें मैं किहां पर किसी को भी दर्स नहीं दे मैं सिर्फ अपनी कंडिशन के पर बात कर रही हूं ठीक है तो उन्हें इस यही बात की कि मेडिकल इशू के वैसे इसलाम इतना सफ़त नहीं है जितना हम बना के रख देते हैं ठीक है और जैसे हम इसके पर इक्तलाफ भी है कि औरत का परदा इतना है जैसे वो नमाज लिए मतलब 16 हाथ पाऊं किराबा वो कवरो सर उसका कवरो बोडियूस की कवरो और अल्ला के घर में भी इसी तरह से आप तवाफ करते हो तो यही आपकी इसी कंडिशन में अपो टीक है मैं स्टार्ट से अपनी इसी कंडिशन में आई थी लेकिन असके पाद मेरे निदर जिस तर कर दिया वहां पर लेकि मेरी हालत बीगरती कि मुझे होस्पिटल में एडमीट होना पड़ा ठीक है तो यहां पर मैं यही बात कहना चाहूंगी कि आप लोग किसी को भी जजना कर लिया करें खुझ से ही अगर आपको किसी की कंडिशन का नहीं पता तो आप उसके पर उंगली मत उठाएं आपको नहीं पसंद आप उसको मत देखें अली यहां पर एक जो बात है ना यह सारीम की खैर सोरी तो से मैं यह बात करना चाहूंगी कि इन्होंने का है कि पिपल आर लाइक डॉग्स ऑल्वेस बार्किंग ठीक है मैं पूफुल कमेंट नहीं भी डीट करी वो आर वर्किंग हार एंड दिविंग देम इंटर्टेंवेस थीक है यह लोने स्टार्ट में बात किया है कि स्टूपर्ड सी ली यह वो मत बैड कमेंट करने वादों को उन्होंने डोग से मिला गी है तो आए सोरी तो से हमें इतना गुसा नहीं है लेकिन लोग जादा करें क्यों क्यों कि लोग हमें जो शुरू दिन से देख रहे हैं उनको पता कि यह किस टाइप के हैं नेचर के हैं और यह किस तरह के लोग हैं तो सलीम जी मैं यहां पर बात करने के आप नने डोग से के इंसर्ट कर दिये हैं doks भी को नस्ली होते हैं और यह अगले इनसान को खुश कूं है पहुश ग्यूम को हो अगर कुश है और आगले इंसां को और उन्हों को खुश कूश की है और आपको और आपकी सोच अची करें आमीन सुमा आमीन लेकिन बहुत खुश हुई के 90 परसंट बलके 99 परसंट बैट कमेंट रहेंगा थीक है वो आप तुने देखे भी होंगे अरे यह होता है आप लाइफ में जाते हो ना तो आपको यह नहीं किया सकते कि हर बंदा हमारी सोच किमताबी को यह हर बंदा ही हमें पसंद करें अशर नहीं होता तो एंट मैं यही कहना चाहूंगी कि जो लोग भी स्ट्रगल कर रहें ठीक है वो लोगों के बातों को दिल पर ना ले जैसे कि मैंने लिया मेरी गल्ती बिलकुल भी ना करें लोग ने बहुत सब्सक्राइब कि आपने इतनी जल्दी कैसे चैनल ग्रोव किया यह इसके पर भी हम बहुत जल्द वीडियो बनाएंगे इन्शाला आपकी जात से अगर किसी को फाइदा पहुंचे जाए ना इससे बड़ी और कोई कुछ नसीबी नहीं हो सकती कि आप किसी क मैंने कभी भी अपनी लाइफ में अभी तक मैंने अपनी लाइफ में कभी किसी को कमेंट नहीं किया बैड क्या बुड कमेंट भी नहीं किया कभी भी नहीं किया जाएब से बात है हम लोग आज के दोर में यूटीब और मैं अनिमेटीड मुवी बहुत शोक से देखती हूं किसी भी बी मुवी के ओपर ड्रामे के ओपर विडियो के ओपर कहीं पर जाके देखती जरूर थी लेकिन ये कभी पी कमेंट नहीं किया चल पही टूंडी उन सैक्त हो चाहँ और तूंडी तूंडी कमेंट करने हैं आपके बाइसे प्यार ही बहुत करते हैं अपधाले में अली नाम रखू त्टीक है मैं इसको इतना मना करनी हूँ एक इतना रड़ाई को यह नहीं हत्रा थीक है यह कहने से पार बढ़ाई प्रवर्वर मुझे यही नाम से बुला रहा है और आपने को रह通 जो में ज़े ही जा के मैं बहूं क्या नम का क्या नम राकू हो कुछ को घब दनीज को यसे थे music.... आपके के साथ थाफ्भा सथ है भवी ज़ेयो ये मैं भाइब आपके वीजोहा गायर गायर करने, किर दो किर दो अफ लोगों प्रॉड करने है मैं भी कर दूंगा, don't worry आपको मैं नहीं सिखाया है कोई बात नहीं आता है तो सिखाया है नहीं आता है आता है नहीं आता है आपसे हम यही पे अपने विलोग का एंड करते हैं मेरी तरफ से तो आप सब्सक्राइब मैंने भी कुछ बाते करनी हैं कोई एक दो मिल्की आम बात करों गा लोह थे मिलोग करते हैं और यह बाते करूंगा कि वै बाते कर तूंडी की दiumांसे जाएं व मैं उन लरकियों की दिमांगा मिल में दालना चाहता हूँ अगर जांशिए तो जो लोगों की बातों में आपसे बात करता हूँ और अपसे करूँ गा आपकी और मेरी परिशन में जा आपकी जा रही है लोगा इसे लगदे नशा करके तुन हो गया है तो खेर वही तिलब से अलाफीस अग्यारत किया गाएगा और ऐसे यह जो हैं यहाद किया आप जिन्दगी में मैंने एक चीज़ सीखी है दोंट एक्सपेक्ट सेम रिटर्न आप किसी से एक्सपेक्ट ना करो कि आप रिटर्न में वही देगा जो आप उसको दे रहे हैं जो आप उसको बता रहे हो वह आपके साब को अच्छा मश्रा ही देगा बिकोज हर किसी की आप जैसी तरभीयत को नहीं योती हिए अन्सान के सोच different होती है तो आप एक से सब्से即्सपर ना करें कि वो क्या किएगा उसकी सोच चेंज हो जाएगी मैं उसको इस तरह से बोलूंगा तो आगे से मुझे जवाब भी पॉजिटिव मिलेगा हर इंसान की तरभियत सेम नहीं होती तो यह चीज आपने माइंड में बठा लें कि आपने एक्सपेक्ट किसी से भी नहीं करना औ और मेरे भाई लोग कहते रहेंगे आज से नहीं कब से कह रहे हैं और यह आप सब देख रहे हो कि बहुत लोगों पर बाते हो रही हैं लेकिन क्या हो आखिर में नतीज़ा भी आपको पता तो लोगों की बातों को एक्नोर करो अगर आप इस जुम्ले को अपनी लाइफ से निकाल दोगे कि लोग क्या कहेंगे आप successful हो जाओगे आप कामियाब हो जाओगे तो आप इस जुम्ले को अपनी life से निकाल दो इस बात को अपने जहन से निकाल दो तो ठीक है गाईस अपनी family का सा time spent किया करें और family का सा खुश रहा करें और सबको खुश रखा करें अलाफीस मिलते हैं पर नेक्स विलोग में